आज राष्टपती जी का एक बयान आया है उन्होंने चिंता जाहिर किये कि देश में महलाय सुरक्षित नहीं है बेटिया सुरक्षित नहीं है देश की आजादी के बाद पहला ऐसा बयान है जिसमें देश के राष्टपती ने इस तरह का वक्त अब और भी महला राष्टपत मेसेज क्या है मेसेज यह कि नरेम्र मोदी जी के नए भारत में बेहनों के साथ अन्याय और अक्तियाचार की पराकाश्टा हो गई एसे उनकी ही सरकार मद्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार है जहां दलित अक्तियाचार की राजधानी बन गई छूट है बीजेपी के कारी करताओं को दलितों के उपर पेसाप करने की उनको पेसाप पिलाने की उनको नंगा करके मारने की दोड़ा-दोड़ा कर मारने की घसिट-घसिट के मारने की कई उधारने अब तो पराकास्था हो गई कि पुलिस प्रशासन या जिला प्रशासन दलितों के दमन में लग दिया कटनी की घटना क्या मेसेज है मेसेज है कि मोहन यादों जी की सरकार ने छूड़ दे दी अधिकारी दलितों पर बावा साब भीम राव अंबिट करके अनियाई उपर फूल अत्याचार करें और सरकार की चूट है सीधा एफायर होनी थी उस मेला अधिकारी पर सस्पेंड किया मेसेज है आप मारो हम बचाएंगे मैं कटनी जा रहा हूँ आज हमारी सेवादल की मिटिंग थी लक्ष था हर बूत पर दो सेवादल के हमारे परिवार के लोगों के कि गठन की वेवस्था बने और एक जल्दी ऐसा समय आए जब एक लाग 40,000 एक लाग 50,000 पर पर देश की बात करके बोपाल में मार्च करें इस वेवस्था को बनाने का लक्ष आज हमारे सेवादल के सभी संदेटकों को हमने दिया है मैं मानता हूं आने वाले समय में कांग ऐसा है कि कांग्रेस पार्टी को प्रदेश की जिंता ने विपक्ष क्या दाइट वदिया तो विपक्ष अपना दाइट वनी भार जहां अपता है चार अनाचार अधिकार काहनन होगा महां पे कांग्रेस पार्टी का कारी करता अपना फुन पसीना लगाएगा अपनी जान लगाए लगातार अंदोलन इस बात के लिए घोतक है कि हम बीजेपी से हर पुप्रबल्द का परदाफास करेंगे बश्टाचार का करेंगे इनके गोश्टा पत्र बचन पत्र पालन करने के लिए मजबूर करेंगे और इनका असली चेरा प्रदेश की जंता तक लेखे जाए तो आप पुलिस ने अत्याचार किया क्या घर तोड़ा जागा उस पर एफायर होगी जरूरी सवाल है ट्र टासरो पुलिस ने चाहा होगी जरूरी सेट पिल्जार प्रदेशी जरूरी सवाल है